तो आज हुन क्या करेंगे आज हुन करेंगे नॉन स्टेंडर्ड अमाइनो एसेट्स अब एक तो हमारी क्या थे दो स्टेंडर्ड अमाइनो एसेट्स पहले पढ़ चुके है वो कितने हमने अप्रॉक्सिमेटली 20 फ्रॉटीन बना रहे थे राइबोजोन के अगे टाज़ पर क्या बनने थे प्रॉटीन बनने थे बट कुछ हमारे पास क्या होते हैं? Non-standard minorset मतलब वो क्या है? Proteins को नहीं पनाती तो हम देखिए हैं वो करते क्या है? ऐसे minorset कौन से हैं? और वो करते क्या हैं? Basically वो क्या होते हैं? Derivative होते हैं कुछ तो ऐसे हैं जो क्या है हमारे पास derivative है of minorsets कौन से minorset जैसे क्या हैं मैं पास proline थामने कहां तो एक होगे इसका derivative हाइड्रॉक्सी proline तो ये क्या हो गया? Non-standard minorset और क्या है जैसे मैं पास lysine है तो उसका भी ऐसी है hydroxy lysine तो वो भी क्या है मैं पास जो non-standard minorset कुछ तो मारे पास ऐसी हो गए तो अब कुछ तो ये बले हो गए कुछ हो गए जो क्या है intermediate होते है अब intermediate क्या होते है जिसे मारे पास कोई reaction चरदी है suppose करो हम कह रहे हैं कि A से B बनता है हो सत्ते हैं कि बीच में कोई intermediate भी बनता हू एक्स बन राओ बीच में उसे हम कहते हैं intermediate ठीक है तो कुछ एक्स एक्स करते हैं ऐसा intermediate ठीक है उन्हें हम कहते है non-standard amylases अब हम देखिए जैसे क्या है हमने पास oxygen है ठीक है या फिर cytrulin है जो कह है intermediate का का काम करते है synthesis of arginine जब क्या है arginine की biosynthesis होती है biosynthesis मतलब क्या होता है जब compound कुछ बन रहा है ठीक है उसे हम कहते है synthesis arginine की synthesis टक के दाएं orthinin है जो और cytrulin है वो कहा है intermediate और इन्हें हम कहते है जो कह है non-standard amylases ठीक है arginine कौन से तको पते है जिसे में ट्रोल करते है rc minor acid जो ने बढ़ाता पहली ठीक है तो कुछ तो होगे जो हमारी derivative है जो जैसे proline lysine की derivative कौन से hydroxy proline hydroxy lysine है कुछ होगे जो intermediate का गाम करते है अब एक है azacrine azacrine क्या है यह भी क्या है non-standard amyl acid है यह क्या है एक antipartic की जड़ा काम करते है ठीक है अब जिसे में पास proline थे और lysine था वैसी कुछ और भी है उनके नाओं भी देख लेते हूं यार रखने के लिए ठीक है यह है N-acetyl serine ठीक है N-4 mild mithyrine ठीक है जैसे में पास था सिरीन और मिक्सिरीन तो उनके आगे N जो हमारा होता है ठीक है यह मोने गृप उसके आगे रेटैश्मेंट होई ने साथा ठीक है यह पिर है alpha-carpoxy glutamate ठीक है यह साथ अब उमारे एक जो standard amino acid था ठीक है जो हमारा standard amino acid है जो हमने का था 21st amino acid है उसका में structure नहीं देखा था जो भी देख लेते है उसका नेम क्या है selenium cysteine ठीक है सिस्टीन का structure सबको पता होगा ठीक है अगर नहीं पता है तुम देख लेते है एक carbon alpha-carbon है यह यहां पे ammonia group attached है यहां पे carboxyl group attached है यहां पे हमारी hydrogen है और साथ में attachment किसकी है किसकी और यह यह सबको पता है किसका structure है सिस्टीन का ठीक है अब सिस्टीन में जद क्या है sulfur की जगा sulfur को replace किया किसने selenium दी मतलब S की जगा अब आयका S E ठीक है तो बंगे हमारा वो selenium system ठीक है ठीक है यह clear है switch to easy आना याद करना तो अब यह मारा non-standard amino acid नोगल खतम अब हम करेंगे ninhydrin test जो test यूज किया रात है किसके लिए हमारा acid की detection के लिए अब हम करेंगे ninhydrin test जो test किसके लिए यूज किया रात है detect करने के लिए detection of amino acids या फिर जो proteins है बंदे इसके लिए ठीक है clear है अब यह basically है क्या यह है dry keto hydrin tinate hydrate ठीक है यह इसका formula है अब इसका name है अब इसका structure देखेंगे हमारे पास क्या है एक ring है ठीक है जो बनी है ठीक है clear है यहां तक ठीक है अब किसकी attachment दोने है यहां पर अगरा amino acid होगा उसकी detection करनी है तो देखते है कि amino acid साथ में टैच होगे क्या होगा स्पोस करते हैं वाल पास कोई भी amino acid है यह ammonia group है ठीक है यह R है मतलब कोई भी amino acid है यहां पर अब जो हम इसके reaction करेंगे तो क्या बनता है reduced नीन हाइड्री होगा जो रिड्योस नीन हाइड्री होगा उसमें क्या हुगा यह वल है क्या इसकी oxygen है वो remove हो जाएगी और बाहर हमार पास क्या नकलेगा एक तो CO2 एक जो हमारा ammonia है और एक L-hydro ठीक है और यहां पर क्या है simple H आजएगी तो यह बन गया हमार पास यहां पर O-H यह उपर H आजएगी बस्कीर पर क्या यहां से यहां तो यह बन गया हमारा आजएगी अब जो भी यह बना स्ट्क्चर क्या होगा फिर एक दूसरे ऐसे molecule के साथ प्रटैच होगा और साथ में जो यहां पर ammonia की liberation होई है वह भी बीच में formation देगा अब देखते हैं जैसे एक बना स्ट्क्चर अमार पास से पहले बना पढ़ा है ठीक है एक अमार पास जो reduce वल आ गया हम पता चींगे है ना कि उसने क्या कर दिया reduce कर देगा अगर वहां पे क्या होगा अमारे में से present होगा ठीक है तो एक अमार पास यह आ गया प्लस किसकी attachment हो जाएगी ammonia की एक विल्कुल ऐसे होगा हमने का था ठीक है अमार पास यह आ गया ठीक है ठीक है ठीक है अब यहां पी क्या होगा कैसे मारा से यहां पी क्या है water remove हो जाएगे OH 1 यहां से OH 1 यहां से ठीक है ठीक है तो यहां से की remove हो जाएगी तो बनेगा complex मार पास कौन सा ठीक है यह वला बन गया यहां पे हमारी card बनी थी clear है यहां तक ठीक है यहां पे हमारा nitrogen हो जाएगा यहां पे simply उसे हमारी card बनी थी C double bone O C double bone O C double bone O C double bone O ठीक है यह मार पास इसकी form machine हो जाएगी और यहां कहते है human purple ठीक है यह क्या करेगा purple color produce करेगा और हमारा पास पहले कहा था यह dry ketohydrin hydrate था अब यह बन जाएगा हमार पास dry ketohydrin तो यहां इसे जो complex इसे हम जाज़ केते है dye ketohydrin यह फिर हम कैसे इसे human purple इसकी color जो conviction हुआ अब हमने कहा था इसा कॉंसा वाइगर से जो color produce नहीं करेगा तो exception आए proline क्यों कि वहां पी क्या है ammonia group पर test होता है इसे मरपस structure था तो ammonia group था जो वो क्या होता है link क्या होता है तो proline की structure में यह तो क्या आपर पास bind होता है तो वहां पर ammonia क्या होता है इसे यह क्या देता है अगर तो मतलब yellow color आ गया इस test की वैसे तो मतलब क्या है proline present है अगर कोई भी और color आया जैसे blue color आ रहा है तो मतलब इसमें amino acid की presence है यह बता लेगा मैं hope करते हूं आज का वीडियो आपको पसंद आएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो like जूर कीजिए share कीजिए जाद से जाद अपनी friends के साथ और मेरे चैनल को subscribe कीजिए और जो subscribe करते हैं उसके बाद एक पहला icon करते हैं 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 झाल झाल